नमस्कार दोस्तों, मैं आप सभी का चिर परिचित दोस्त उपस्थित हूँ आप सभी की सेवा में एक बेहद ही महत्वपूर्ण जानकारी को लेकर के। आइए आज हम सभी जानते हैं मधुमेह रोग को दूर करने के लिए एक बेहद ही सरल औषधि के बारे में। मधुमेह एक ऐसा रोग है जिससे मैक्सिमम लोग आजकल पीड़ित हो रहे हैं, चाहे वो ऑफिस में आराम से बैठ करके कार्य करने वाले ही क्यों ना हो, बच्चों से लेकर के जवान, बूढ़े, हर आयु वर्ग के लोगों को मधुमेह रोग का शिकार होते हुए देखा जा सकता है। और सबसे बड़ी प्रॉब्लम यह होती है कि जिनको मधुमेह हो जाए न खाना खा सकते हैं ढंग से वो, यानी कि बहुत चीज़ों से परहेज करना पड़ता है। इसके साथ साथ आपके शरीर में कोई भी घाव फोड़ा फुंसी हो जाए वो जल्दी ठीक नहीं होता है, इसीलिए इसे बहुत ही दुर्गम बीमारी के रूप में जाना जाता है। इसको जड़ से मिटाने के लिए आपको बहुत ही एक सरल औषधि है, घर पे आपके आसानी से उपलब्ध हो जाती है। इसका अगर आप प्रयोग करते हैं तो आप मधुमेह रोग से छुटकारा पा सकते हैं। इसके लिए आपको चाहिए होगा हरा प्याज। जी हाँ, हरा प्याज आपको चाहिए होगा इसके लिए, और इसके साथ आपको चाहिए होगा शुद्ध पानी। हरी प्याज को पहले धोकर साफ कर लीजिए। इसकी जड़ों के साथ पानी में 24 घंटे के लिए भिगो करके रख दीजिए। ध्यान रखें कि जब भी आप हरा प्याज लाएं तो वो जड़ों के साथ होनी चाहिए। और दूसरे दिन आपको क्या करना है, पानी में आपने भिगो करके रख दिया है एक दिन, दूसरे दिन आपको उस पानी को पी लेना है। पहले दिन आपको सुधार नज़र आने लगेगा। अच्छे नतीजों के लिए लगातार इस प्रयोग का आप इस्तेमाल करते रहें, आपको डायबिटीज़ के खतरे से मुक्ति मिल जाएगी। आप देखेंगे कि डायबिटीज़ से आपको छुटकारा मिलने लगता है। इसके साथ साथ और भी कुछ एक फ़ायदे हैं हरा प्याज को खाने के, जैसे कि हरा प्याज खाने के कई फ़ायदों में से यह एक फ़ायदा है कि ये कोलेस्ट्रॉल के स्तर को कम बनाए रखता है। इसमें एंटीबैक्टीरियल गुण होते हैं। एंटीबैक्टीरियल गुणों के कारण ही इसे खाने से पाचन में भी सुधार होता है। हरे प्याज में क्रोमियम होता है। हरा प्याज खाने से इम्यूनिटी पावर बढ़ता है। हरा प्याज चेहरे की झुर्रियों को दूर करता है। इसे खाने से आँखों की रोशनी बढ़ती है। हरा प्याज मैक्रोन्यूट्रिशन को बनाए रखता है। बाल गिरने की समस्या से निजात पाने के लिए प्याज बहुत ही असरकारी है। बालों पर प्याज के रस की मालिश करने से बाल गिरना बंद हो जाता है। इसके अलावा प्याज का लेप लगाने पर कम उम्र में सफ़ेद हुए बाल फिर से काले होने लगते हैं।
हिस्टीरिया का रोगी अगर बेहोश हो जाए तो उसे प्याज कूटकर सुंघाएं, इससे रोगी तुरंत होश में आ जाता है। हरे प्याज में एंटी इन्फ्लामेटरी और एंटी हिस्टामाइन गुण भी होते हैं, इसीलिए यह गठिया और अस्थमा रोगियों के लिए लाभदायक रहता है। पेशाब होना बंद हो जाए तो दो चम्मच प्याज का रस और गेहूं का आटा लेकर हलवा बना लें। हलवा गर्म करके पेट पर लेप लगाने से पेशाब आना शुरू हो जाता है। प्याज पानी में उबालकर वह पानी पीने से भी पेशाब संबंधी समस्याएं समाप्त हो जाती हैं। सर्दी या जुकाम होने पर प्याज खाने से राहत मिलती है। गठिया में प्याज बहुत ही फायदेमंद होता है। सरसों का तेल एवं प्याज का रस मिलाकर मालिश करें, फायदा होगा। प्याज कई अन्य सामान्य शारीरिक समस्याओं जैसे कि मोतियाबिंद, सिर दर्द, कान दर्द और सांप के काटने में भी औषधि का कार्य करती है। प्याज का पेस्ट लगाने से फटी एड़ियां ठीक हो जाती हैं। तो दोस्तों, ये थी आज की हमारी जानकारी आप सभी के लिए प्याज के यानी कि हरे प्याज के फ़ायदों से रिलेटेड। अगले एपिसोड में हम आप सभी के साथ जुड़ेंगे एक और बेहद ही महत्वपूर्ण जानकारी को लेकर के। तब तक के लिए धन्यवाद। नमस्कार दोस्तों।